Introduction to exercise 6.5 ये Laws of Probability के रिलेटेड है। थ्री लॉज हैं। Addition Laws of Probability जिसमें Overlapping और Mutually Exclusive लॉज हैं, फिर Complementary Events और Conditional Probability जिसको Multiplicative Theorem भी कहते हैं, और इसके भी दो लॉज हैं, Dependent Events और Independent Events. घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं Exercise 6.1 टू 6.4 में। जैसे एक बेबी बचपन में अम्मी अब्बू या मामा बाबा बोलता है तो वो नहीं जानता कि मैं उर्दू या इंग्लिश बोल रहा हूँ, पर वो बोल रहा होता है और बड़ा होने को उसको पता चलता है कि बचपन में मैं बोलता था उर्दू इंग्लिश। आपको भी कुछ मिनट्स में यकीन आ जाएगा। सबसे पहले Addition Laws of Probability देखते हैं Venn Diagrams की मदद से। ये यूज़ होती हैं प्रोबेबिलिटी को विजुअलाइज करने के लिए, जिसमें हर सर्कल रिप्रेजेंट करता है किसी इवेंट के अक्कर होने की प्रोबेबिलिटी को। फॉर एग्जांपल, ये सर्कल रिप्रेजेंट करता है किसी इवेंट ए के अकर होने की प्रोबेबिलिटी, और ये सर्कल रिप्रेजेंट करता है किसी डिफरेंट इवेंट बी के अकर होने की प्रोबेबिलिटी। मगर पिक्चर में एक और एरिया भी है, ये Overlapping एरिया, ये कहलाता है intersection of A and B, जिसको यूं लिखा जाता है। और ये एरिया बेसिकली रिप्रेजेंट करता है probability of A and B occurring together. For example, अगर हमने रैंडमली कोई प्लेइंग कार्ड सेलेक्ट करना हो तो हमारे पास पॉसिबिलिटी है कि हम ए में जैक पिक कर लें और बी में पिक कर लें हार्ट। ऐसे में लेफ्ट सर्कल में हमारे पास कार्ड्स होंगे jack diamond, jack of spade और जैक ऑफ क्लब, और राइट वाले सर्कल में होंगे टू का हार्ट, थ्री का हार्ट, फोर का हार्ट एंड सो ऑन, क्योंकि काफ़ी सारे कार्ड होते हैं हार्ट के। और सिर्फ एक ही कार्ड होगा जो दोनों सर्कल्स शेयर करेंगे, वो कौन सा होगा? जैक ऑफ हार्ट्स, क्योंकि जैक भी है और हार्ट भी है, तो उसके हम दोनों सर्कल्स के इंटरसेक्शन में प्लेस कर देते हैं। इंटरसेक्शन समझने के बाद हम यूनियन की तरफ चलते हैं। यूनियन इस तरह से लिखा जाता है और इसको पढ़ा जाता है प्रोबेबिलिटी ए और बी। जैसा सुनने में लग रहा है वही इसका मतलब भी है कि ए या बी की प्रोबेबिलिटी। चलते हैं एक दफ़ा फिर से कार्ड्स एग्जांपल की तरफ। Probability of A union B या जैक्स यूनियन हार्ट्स का मतलब होगा कि हम फाइंड करना चाहते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ जैक्स हार्ट वाले जैक के अलावा, और इसके अलावा प्रोबेबिलिटी ऑफ हार्ट जैक वाले हार्ट के अलावा, और इसके अलावा ये central area probability of jack जो कि हार्ट वाला हो। यानी प्रैक्टिकली वो सारा एरिया जो Venn Diagram के अंदर है। ओके, लेकिन हम इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे? देखें, एक तरीका तो ये है कि हम complete probability of picking a jack लें और उसमें ऐड करें complete probability of picking a heart. लेकिन ऐसा करने पे हमने मिडल एरिया को दो बार काउंट कर लिया है, लिहाजा हमने ए और बी में से एक का इंटरसेक्शन वाला हिस्सा माइनस करना है। और ये रहा यूनियन का फॉर्मूला, और ये है Overlapping कंडीशन। अब देखें, अगर ए और बी Overlapping ना होते तो क्या सिचुएशन होती है, कुछ ऐसी। इस सूरत में फार्मूला टू कैलकुलेट Probabilty होता ऐसा, यानी कोई इंटरसेक्शन वाला हिस्सा नहीं है, और ऐसी कंडीशन को कहते हैं Mutually Exclusive, यानी एक साथ नहीं रह सकते। इस तरह हमने Addition Laws of Probability समझ लिए हैं। अब हम Complementary Events की तरफ जाने से पहले Conditional Probability पढ़ते हैं, जिसको Multiplicative Theorem भी कहते हैं। कंडीशनल, जिसको लिखा इस तरह से जाता है और पढ़ा जाता है probability of A given B. Basically जब हमें ऑलरेडी गिवन हो कि जो आंसर होगा वो पहले अकर होने वाले बी पे डिपेंडेंट है, ऐसे में क्या Probability है कि ए अकर होगा। चलिए एक बार फिर से कार्ड्स वाली Examples देखते हैं। इसको यूँ समझें कि अगर ये बता दिया जाए कि कार्ड ने हार्ट ही में से निकलना है तो इसकी क्या Probabilty के हार्ट में जैक निकल आए। हमें बता दिया गया है कि बी अकर हो रहा है और हम ये जानना चाहते हैं कि बी का कितना हिस्सा जिसमें ए भी कॉमन है वो अकर होगा। उस हिस्से को हम कहते हैं ए इंटरसेक्शन बी, और इस हिस्से की Probabilty को हम डिवाइड करते हैं Probabilty ऑफ गिवन बी से। यानी इस सूरत में ए के आने के चांसेस डिपेंड कर रहे हैं बी के आने पे। इसको कहते हैं Dependent Events. इसको अगर रीअरेंज करके लिखें तो इस तरह से लिख सकते हैं कि probability of A intersection B is equal to probability of E A multiply by probability of B given A. ये लाइन है इसको कहते हैं गिवन। और अगर ए के आने की Probabilty बी के आने पे डिपेंड ना करे तो उसको कहेंगे Independent Events. इन दोनों इवेंट्स को बॉल्स वाली एग्जांपल से समझते हैं जो हमने Exercise 6.3 में भी पढ़ी थी। A bag contains three red and seven green balls. ये एक बैग है, उसमें थ्री रेड और सेवन ग्रीन बॉल्स हैं। A ball is drawn, यानी उसको निकाला गया, नॉट रिप्लेस, दोबारा नहीं रखा गया, एंड अनदर is drawn, और एक और बॉल निकाल ली गई। तो क्या Probabilty है कि पहली भी रेड निकले और दूसरी भी रेड? तो probability of red and red क्या होगी? देखें हम कर क्या रहे हैं, we pick and pick. Total balls हैं टेन। फर्स्ट बॉल हमारे हाथ में रेड आए, इसके क्या चांसेस हैं? थ्री बाई टेन। अब चलें, फर्स्ट बॉल हमने उठा ली। अब देखें क्या सेकंड बॉल रेड पिक होने के चांसेस में फ़र्क आया? बिल्कुल आया, क्योंकि अब टोटल बॉल्स बची हैं नाइन। तो अब दोबारा रेड बॉल पिक होने के चांसेस हैं टू बाई नाइन। और चूँकि हमने एंड किया है, हमने लिहाजा मल्टीप्लाई करेंगे और कैलकुलेट करते हैं three multiply by two divide by ten multiply by nine, तो ये थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो ऊपर क्या रह गया वन और नीचे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन।
तो अब इस तरीके से लिखते हैं कि आपने सॉल्व करके क्वेश्चन को पेपर में लिखना क्या है। Let A is equal to the first ball drawn is red, इसकी Probability क्या है three by ten. Let B is equal to second ball drawn is red, इसकी Probability क्या है, probability of B given A, क्योंकि ये डिपेंड कर रहा था पहले से एक बॉल कम हो गई है टोटल में से, तो Probabilty ऑफ बी डिपेंड कर रही है Probabilty ऑफ ए पे कि निकला क्या चीज़ है, एक निकल गया है, तो अब बचा है हमारे पास टू बाई नाइन। तो अब इसको इस फार्मूले में लिखते हैं probability of A intersection B, यानी probability of A and B, यानी मल्टीप्लाई हो रहे हैं, is equal to probability of A multiply by probability of B given A. ये हैं Dependent Events. अब इसको इस तरह करते हैं, probability of red and red is equal to three by ten multiply by two by nine is equal to one by fifteen. इसको दूसरी कंडीशन देते हैं जबकि इंडिपेंडेंट हैं, Dependent Events नहीं हैं। वही बैग है, उसके अंदर थ्री रेड और सेवन बॉल्स हैं। अब देखिए क्वेश्चन में एक तब्दीली की है उसने, a ball is drawn replace, यानी ऊपर ही हवा में नहीं रखी थी, दोबारा अंदर डाल दी है, एंड फिर अनदर बॉल is drawn. तो अब क्या होगी, फाइंड द Probability कि पहली बॉल रेड निकले और दूसरी ग्रीन निकले। अभी हम करके आ रहे हैं पिक, रिप्लेस एंड पिक। तो यानी रिप्लेस करने की वजह से क्या हो गया, जो पहली बॉल हम निकालेंगे उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दूसरी बॉल निकलने की Probabilty पे। देखें टोटल बॉल्स कितनी हैं, टेन, रेड बॉल्स कितनी हैं, थ्री, तो रेड बॉल निकलने की Probabilty क्या होगी, थ्री बाई टेन। अब हमने ये बॉल निकाल दी है और अब हम क्या कर रहे हैं, इसको दोबारा रिप्लेस कर लेते हैं। तो आप देखें कि दोबारा कोई भी चीज़ निकालें उसका पहले के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इंडिपेंडेंट है उससे, ठीक है। तो अब देखें टोटल बॉल्स कितनी हैं, वही टेन है। अब ग्रीन बॉल हमने निकालनी है, तो ग्रीन बॉल निकालने की Probabilty होगी सेवन बाई टेन, और एंड का मतलब होता है मल्टीप्लाई, इनको मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया twenty by twenty one by hundred. तो let A is equal to the first ball drawn is red, इसकी Probabilty है three by ten. Let B is equal to the second ball drawn is green, इसकी Probabilty है सेवन बाई टेन। तो इनको लिखेंगे किस तरह, probability of A intersection B is equal to probability of A multiply by probability of B, given A नहीं है क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है, और इसको लिख देंगे three by ten multiply by seven by ten is equal to twenty one by hundred. तो हमारी Probabilty कि ऐसे बैग में जिसमें सात ग्रीन और तीन रेड बॉल्स हो, पहली बॉल रेड निकला है और दूसरी ग्रीन निकला है, Probabilty इस इम्कान है ट्वेंटी वन बाई हंड्रेड। तो अब आपको Conditional Probability या Multiplicative Theorem समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं Complementary Events की तरफ, जो कि सिर्फ कॉमन सेंस है। चलें देखते हैं।
ये Probability लाइन आपको याद ही होगी। Probability मिनिमम ज़ीरो हो सकती है और मैक्सिमम वन हो सकती है, ना ज़ीरो से कम ना वन से ज़्यादा। कॉइन को फ्लिप करें तो टोटल दो इवेंट्स हो सकते हैं, हेड आएगा या हेड नहीं आएगा। हेड आने को हम कह देते हैं इवेंट ई और हेड ना आने को इवेंट ई प्राइम या कॉम्प्लीमेंट। देखिए मैंने टेल नहीं यूज़ किया लफ्ज़, मैंने यूज़ किया कि हेड नहीं आएगा, ख़ास तौर पे यूज़ किया ताकि आपको बाद में समझ आ जाए। हेड आने की Probability होगी वन बाई टू और ना आने की Probability होगी वो भी वन बाई टू। अगर इन दोनों की प्रोबेबिलिटीज़ को ऐड करें तो टोटल वन आएगा। इसमें से कोई एक भी गिवन हो हमारे पास, यानी Probability ई गिवन हो या Probability ऑफ ई प्राइम, तो हम वन में से माइनस करके अपना आंसर ले सकते हैं, दूसरा को निकाल सकते हैं। यानी Probability ऑफ ई गिवन हो तो Probability ऑफ ई प्राइम निकालने के लिए हमारे पास वन में से माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा। Two dice are thrown simultaneously, find the probability of getting E an even number as the sum, E prime या E complement, an odd number as the sum. तो पहले देखते हैं E an even number as the sum. जब टू डाइसेस को हम लोग रोल करते हैं तो हमारे पास टोटल जो सैंपल स्पेस होती है वो कितनी होती है, टोटल थर्टी सिक्स इवेंट्स हो सकते हैं। वन वन आ सकता है, वन टू आ सकता है, वन थ्री आ सकता है, इसी तरह two one two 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 three six one six two one six two six three up to six six. तो टोटल थर्टी सिक्स इवेंट्स हैं। Probability ऑफ ई यानी इवन नंबर आने के चांसेस होंगे कितने, वो डिपेंड करेगा number of events in E divided by total number of events in sample space. तो number of events in E कितने हैं, यानी इवन नंबर दोनों का सम मिला के कितने होते हैं, वो कितने हैं। वन और वन को ऐड करें तो टू आता है इवन नंबर, वन और थ्री को ऐड करें तो फोर आता है इवन नंबर है, वन और फाइव को ऐड करें तो सिक्स आता है इवन नंबर। यानी हर रो में इस तरह के तीन ऐसे कम्बिनेशन है। तो ये टोटल कितने हुए, थ्री सिक्स एटीन, एटीन डिवाइड बाय thirty six, eighteen one ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, यानी probability of getting an even number as a sum is one by two. तो ई प्राइम या कि ऑड नंबर आने की क्या Probability होगी, वो one minus probability of E is equal to one minus one by two is equal to one by two. तो ये तो हमें फार्मूले से आ गया, लेकिन इसी तरीके से हम लोग कैलकुलेट भी करके देखते हैं। E prime is equal to an odd number as the sum, तो probability of E prime is equal to number of events in E prime divided by number of events in sample space. तो नंबर ऑफ ऑड नंबर्स जिनका सम होगा वो कितने होंगे, वो भी टोटल थर्टी सिक्स में से एटीन ही होंगे। वन टू को ऑड ऐड करें तो क्या आता है थ्री, वन फोर को ऐड करें तो फाइव, वन सिक्स को ऐड करें तो सेवन। तो ये टोटल एटीन इस तरह के ऑड नंबर्स आएंगे अगर सम किया जाए तो एटीन, और टोटल इवेंट्स कितने हैं थर्टी सिक्स, एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, ये भी वन बाई टू। तो probability of E plus probability of E prime या E complement is equal to one.
अगर वन डाइस को रोल करें तो अब हमारे पास क्या probability of getting multiple of three और क्या प्रोबेबिलिटी है कि मल्टीपल ऑफ थ्री ना आए, इसको हम ई प्राइम या ई कॉम्प्लीमेंट कह देते हैं। प्रोबेबिलिटी का फार्मूला देखें एक बार फिर से। डाइस पे वन से सिक्स तक नंबर हैं, इसकी टोटल पॉसिबल इवेंट्स कितनी हैं सैम्पल स्पेस में? सिक्स। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई के हमारे पास मल्टीपल ऑफ थ्री आए वो कितने हैं, यानी थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो दो ही ऐसे नंबर हैं जो थ्री के टेबल में आते हैं, तो ये हो जाएगी टू डिवाइड बाई सिक्स, या इसको अगर करें टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये आ गया one by three. Probability of getting an even number while throwing a dice is while getting a multiple of three is one by three. और प्रोबेबिलिटी ऑफ ई कॉम्प्लीमेंट या ई प्राइम कितना होगा, यानी कि इन दो के अलावा देखें बाकी सारे के सारे मल्टीपल ऑफ थ्री नहीं हैं, वो क्या क्या हैं, one two four five, total four ऐसे नंबर्स हैं, तो फोर बाई सिक्स, इसको भी ज़रा सिंप्लीफाई कर लें, टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये आ गया टू बाई थ्री। अब देखें probability of E plus probability of E complement या E prime is equal to one, इसमें आप देख लें one by three plus two by three is equal to one. इसको आप जो है ना उसी तस्वीर से समझें। अगर ये ई का सर्कल है हमारे पास और ये हमारे पास टोटल सैम्पल स्पेस है जो वन होती है, तो ई की प्रोबेबिलिटी क्या आई है वन बाई थ्री, तो बाकी जितना कुछ सैम्पल स्पेस में बचा है वो क्या होगा, ई कॉम्प्लीमेंट, और उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, probability of E complement is equal to two by three. अब देखें पूरी की पूरी सैम्पल स्पेस कितनी बन जाएगी जिसमें ई कॉम्प्लीमेंट भी है और ई है, two by three plus one by three is equal to one. तो अब आपको Complementary Events भी सही से समझ आ गए हैं, अब आपके लिए एक्सरसाइज करना बिल्कुल आसान हो जाएगा।